Chapter-12. आपके भावात्मक रुझान बिंदु आपके नियंत्रण में होंगे। अधिकांश लोग इस पर विश्वास नहीं करते कि उन्हें जिस पर विश्वास है वे उनके नियंत्रण में हैं। वे अपने आसपास घटनाएं घटते देखते हैं और उनका आकलन करते हैं, लेकिन आमतौर पर वे यही मानते हैं कि उनके भीतर जो भी विश्वास पनप रहा है उस पर उनका कोई नियंत्रण नहीं है। वे अपने जीवन की घटनाओं को अच्छे व बुरे, वांछित व अवांछित, सही या गलत में श्रेणीबद्ध करने में गुजार देते हैं, लेकिन वे शायद ही ये कभी समझ पाते हैं कि उनमें वह क्षमता है कि वे इन घटनाओं के साथ अपने संबंधों को नियंत्रित कर सकते हैं। दूसरों के बनाए हालात का नियंत्रण असंभव है। किसी के बनाए हालात से कुछ लोग सहमत हो सकते हैं, लेकिन अन्य लोग उससे असहमत भी हो सकते हैं और वे उन हालात को नियंत्रित करने के असंभव मिशन में जुट जाते हैं। अपने व्यक्तिगत बल या शक्ति समूह के रूप में एकजुट होकर अधिक शक्ति या नियंत्रण को अनुभव करने के वे अपने कल्याण को ऐसे किसी भी हालात से बचाना चाहते हैं जिसे वे खतरा मानते हैं। लेकिन इस आकर्षण आधारित ब्रह्मांड में जहां अपवाद जैसी कोई चीज़ नहीं है, वे अवांछित वस्तुओं को जितना अधिक दूर धकेलने का प्रयास करते हैं, वे अवांछित चीज़ें उतना ही उनके काल्पनिक तालमेल में बढ़ती जाती हैं। ऐसा करके वो और अधिक अवांछित अनुभवों को अपने अनुभव के लिए आमंत्रित कर बैठते हैं। चूँकि उसके अनुभवों में अवांछित चीज़ों की अधिक प्रत्यक्ष हो रही हैं, जिससे उनका विश्वास मजबूत हो जाता है, वे खुद को साबित कर देते हैं कि वे कितने सही थे कि ये अवांछित वस्तुएं कितनी बुरी और आक्रामक होती हैं। दूसरे शब्दों में, आप अपने विश्वासों का जितना अधिक बचाव करेंगे, आकर्षण का नियम आपके साथ बने रहने में उतनी ही मदद करेगा। लेकिन किसका सत्य वास्तविक सत्य है? किसी भी वस्तु पर पर्याप्त ध्यान देने से अंततः आप जिस पर विचार कर रहे होते हैं, सार रूप में उसी का भौतिक प्रत्यक्षीकरण हो जाता है। और जब दूसरे लोग आपके इस भौतिक प्रत्यक्षीकरण को देखते हैं तो उनके ध्यान देने से इसे विस्तारित होने में मदद मिलती है। समय के साथ यही प्रत्यक्षीकरण फिर चाहे वांछित हो या अवांछित सत्य बन जाता है। हम चाहते हैं आपको याद दिला रहे हैं कि आपके पास इस सत्य को चुनने का पूरा अधिकार है जिन्हें आप अपने अनुभवों के लिए सृजित करते हैं। एक बार जब आप इसे समझ जाते हैं कि व्यक्ति जिस चीज़ को अनुभव करता है उसका एकमात्र कारण यह है कि उसने उस विषय पर ध्यान दिया है, तब आपके लिए यह देखना आसान हो जाएगा कि सत्य केवल इसीलिए अस्तित्वगत है क्योंकि किसी ने इस पर ध्यान दिया था। इसीलिए जब आप कहते हैं मुझे इस चीज़ पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए क्योंकि यह सत्य है, यह कहना बिल्कुल वैसा ही है जैसे दूसरे व्यक्ति ने उस चीज़ पर ध्यान केंद्रित किया है जो नहीं चाहिए, लेकिन इस पर ध्यान लगाकर उसने इसे अपने अनुभव के लिए आमंत्रित कर लिया है। चूँकि उसने किसी अवांछित को अपने अनुभव में आमंत्रित कर लिया है, इसीलिए मुझे भी यही करना चाहिए। ऐसी बहुत सी शानदार चीज़ें हैं जिन्हें आप अपना सत्य बना लेते हैं और ऐसी बहुत सी कम शानदार चीज़ें भी हैं जिन्हें आप अपना सत्य बना लेते हैं। स्वदेश्य सृजन इन अनुभवों को स्वदेश्य पूर्वक चयन करना सिखाता है जिसे आप अपना सत्य बनाते हैं।
प्रभावित हो सकता है आपका आकर्षण बिंदु। जब आपके द्वारा सक्रिय किए गए विचार सामान्य और अधिक केंद्रित नहीं होते हैं, वे शुरुआती कंपन काफ़ी छोटे होते हैं। इसमें आकर्षण शक्ति या खिंचाव की शक्ति कहने को भी नहीं होती। इस तरह इन शुरुआती चरणों में आपको संभवतः विषय के प्रति अपने आकर्षण के प्रत्यक्ष होने के प्रमाण नहीं मिलते, लेकिन भले ही आप अभी इन प्रमाणों को नहीं देख पा रहे हैं, उन्होंने ऐसी अन्य विचारों को आकर्षित करना आरंभ कर दिया है जिनके कंपन उन्हीं के समान हैं। दूसरे शब्दों में ये विचार प्रबल होते जाते हैं जिनकी खिंचाव शक्ति प्रबल होती जाती है, वैसे ही अन्य विचार कंपन उनके साथ जुड़ने लगते हैं और जब ये विचार बलवान होने लगते हैं तब आप उनका भावात्मक अध्ययन आरंभ कर सकते हैं कि ये विकसित होते विचार कंपन आपकी स्रोत ऊर्जा से कितना मेल खाते हैं। यदि ये आपके वास्तविक स्वरूप से मेल खाते होंगे तो आपको अच्छा अनुभव होने वाली भावनाएं इसका संकेत दे देंगी। यदि ये आपके वास्तविक स्वरूप से मेल नहीं खाते होंगे तो आपको बुरा अनुभव होने वाली भावनाएं इसका संकेत दे देंगी। उदाहरण के लिए, जब आप छोटे थे आपकी दादी ने आपको कहा होगा, तुम बहुत अच्छे बच्चे हो, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, खूब फूलो फलो, एक खुशनुमा जीवन बिताओ, तुम में बहुत सारी खूबियां हैं और संसार को तुम्हारे यहाँ आने से बहुत फ़ायदा होगा। इन शब्दों को सुनकर आपको अच्छा लगेगा क्योंकि आपके मूल तत्व के साथ इनका काल्पनिक तालमेल है। लेकिन जब कोई आपसे कहता है तुम बहुत बुरे हो, तुम्हें खुद पर शर्म आनी चाहिए, तुमने मुझे नाराज़ कर दिया, तुम किसी काम के नहीं हो, तो ये शब्द आपको बुरे लगेंगे क्योंकि इन पर ध्यान देने के कारण आप काल्पनिक रूप से उससे भिन्न हो गए हैं जो आप वास्तव में हैं और जो आप सचमुच जानते हैं। आप जैसा महसूस करते हैं वह आपकी स्रोत ऊर्जा के साथ आपके तालमेल होने या न होने का स्पष्ट व सटीक सूचक है। दूसरे शब्दों में अपनी भावनाओं से आपको पता चल जाएगा कि आप स्रोत के साथ अपने संबंधों को स्वीकार कर रहे हैं या फिलहाल उनके विरोध की स्थिति में हैं। दशा आपके भावात्मक रुझान बिंदु का सूचक। जब आप किसी विचार पर केंद्रित रहते हैं तो उस पर केंद्रित रहना आसान होता जाता है क्योंकि आकर्षण का नियम इन जैसे और विचारों को आपके लिए उपलब्ध करवा देता है। इस तरह भावात्मक रूप से कहें तो आप एक मनोदशा या दृष्टिकोण विकसित करने लगते हैं। काल्पनिक रूप से कहा जाए तो एक अभ्यासिक काल्पनिक खांचा या कह सकते हैं कि एक रुझान बिंदु तय कर रहे होते हैं। आपकी मनोदशा आपको भली भांति दर्शा देती है कि आप अपने अनुभव में किसे आमंत्रित कर रहे हैं। आपकी मनोदशा या किसी वस्तु के प्रति आपकी स्वाभाविक अनुभूति आपके द्वारा अभ्यासित कंपन का स्पष्ट सूचक होती है। दूसरे शब्दों में, जब भी अपने परिवेश से संपर्क के माध्यम से आप में कोई विषय सक्रिय होता है तो आपका कंपन छलांग लगाकर तुरंत आपके सबसे अधिक अभ्यासित काल्पनिक स्थान या रुझान बिंदु तक पहुंच जाता है। उदाहरण के लिए मान लेते हैं, जब आप छोटे थे एक बार आपके माता पिता को गंभीर वित्तीय संकट का अनुभव हुआ। इस कारण आपके घर में चिंता व भय की भावनाओं के साथ पैसों की कमी और इच्छित वस्तुओं को खरीदने में अक्षमता पर अक्सर चर्चा होती रहती थी। अक्सर आपके कुछ मांगने पर आपसे कहा जाता, पैसे पेड़ पर नहीं उगते, और तुम्हें चाहिए, सिर्फ इसीलिए तुम्हें यह नहीं मिल जाएगा। और तुम्हें भी परिवार के अन्य लोगों की तरह इसके बिना काम चलाना सीखना चाहिए। यह जैसा है वैसा ही रहेगा। वर्ष तक इस कमी के विचारों के संपर्क में रहने के कारण धन विषयक आपकी वैचारिक आदत आपके भावात्मक रुझान बिंदु में वित्तीय सफलता की आशा सबसे कम हो जाती है। अतः आप भी अब धन या समृद्धि पर बात करते हैं, आपके मन में आपकी मनोदशा या दृष्टिकोण तुरंत ही निराशा, चिंता या क्रोध की ओर स्थानांतरित हो जाता है। या जब आप छोटे थे और आपको किसी मित्र की माता का सड़क दुर्घटना में निधन हो गया, या आप किसी ऐसे व्यक्ति के साथ निकट संबंध होना जिसने बचपन में ऐसी दुखद घटना को अनुभव किया हो, आपको भी अपने माता पिता के कल्याण के प्रति भयभीत कर सकता है। वे भी जब भी वाहन में कहीं जाते हैं, उनके वापस लौटने तक आप भयभीत रहते हैं। तरह धीरे धीरे अपने प्रियजनों के कल्याण के प्रति चिंतित रहना आपकी आदत बन जाता है। यह असुरक्षा आपका भावात्मक रुझान बिंदु बन जाती है। या जब आप किशोर थे तो शायद आपकी दादी का अचानक हृदयाघात से निधन हुआ होगा तथा उनकी मौत के बाद वाले वर्षों में आप अक्सर अपनी माँ को उनके व अपने बच्चों के साथ यही होने की अत्यधिक आशंका की चिंता जताते सुना होगा। लगभग हर बार जब कभी भी आपकी दादी के बारे में बात हुई, उनका असामयिक हृदयाघात बातचीत का विषय भावात्मक और भय उत्पादक हिस्सा रहा होगा। यद्यपि आपका शरीर मजबूत हो और आप शारीरिक तौर पर अच्छा महसूस करते हो, आपके मन में अपनी शारीरिक कमजोरी के प्रति एक चिंता पैठ बना लेती है। इस तरह समय के साथ ही आप स्वास्थ्य की कमजोरी को भावात्मक रुझान बिंदु बना बैठेंगे। बदल सकते हैं आपके भावात्मक रुझान बिंदु। जिस तरह आपके भावात्मक रुझान बिंदुओं को मूल रूप से अच्छा और सुरक्षित से बुरा और असुरक्षित महसूस होने में बदला जा सकता है, उसी तरह आपके रुझान बिंदुओं को अच्छा महसूस न होने वाले से अच्छा महसूस होने वाले में बदला जा सकता है, क्योंकि आपके रुझान बिंदु मात्र विषय को आकर्षित करके और आपके अभ्यासित विचारों के माध्यम से हासिल किए जाते हैं। अधिकांश लोग सोद्देश्यपूर्वक विचार नहीं करते, बल्कि वे इसकी जगह अपने विचारों को अपने आसपास की चीज़ों के प्रति आकृष्ट होने देते हैं। कुछ घटता है, वे उसे देखते हैं, उसे देखने पर उनमें उसकी प्रतिक्रिया स्वरूप भावात्मक अनुभूति होती है। चूँकि आमतौर पर वे जो भी कुछ देख रहे होते हैं, इसे नियंत्रित करने में स्वयं को अक्षम महसूस करते हैं, इसीलिए वे इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि जो कुछ भी दिखाई दे रहा है उसके प्रति अपनी भावात्मक प्रतिक्रिया पर उनका कोई नियंत्रण नहीं है। हम आपको समझाना चाहते हैं कि आपको अपने उन रुझान बिंदुओं पर पूरा नियंत्रण है जिन्हें आपने हासिल किया है, और हम आपको अपने रुझान बिंदुओं को सोद्देश्यपूर्वक तय करने के अत्यधिक महत्व को समझाना चाहते हैं, क्योंकि जब आप किसी चीज़ की Ummed करते हैं तो वह मिल जाती है। संभव है इसे पाने का विवरण कुछ अलग हो, लेकिन इसका काल्पनिक सार हमेशा इसके समान ही होता है।